नमस्कार सर।
नमस्कार सर,
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम ईश्वर दास है जी।
ईश्वर जी, आप कहाँ के रहने वाले हैं?
मैं गांव पिनाना, जिला सोनीपत, हरियाणा।
सर, संतरामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा आपने कब ली?
मैंने संतरामपाल जी से नाम दीक्षा एक साल पहले ली।
सर, संतरामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना भी करते थे?
नहीं, हम नाम दीक्षा लेने से पहले कोई भी भक्ति साधना नहीं करते थे।
तो फिर आप संतरामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आए?
मेरे कैंसर की शिकायत थी और मेरे एक रिश्तेदार ने बताया मेरे को कि संतरामपाल जी महाराज की शरण में जाओ, जिससे हमने लाभ मिलेगा। और उस रिश्तेदार ने विजेंद्र दास जी से मिल कर के मेरे को संतरामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा दिलाई।
सर, जैसा कि आपने बताया आपको कैंसर था, आप संतरामपाल जी महाराज की शरण में गए, तो क्या संतरामपाल जी महाराज की शरण में जाने पर आपका कैंसर ठीक हुआ? क्या आपको लाभ भी मिले संतरामपाल जी महाराज की शरण में जाने के बाद?
हाँ सर, हम मेरा कैंसर ठीक हो गया, मेरे कोई भी पीड़ा किसी भी किस्म की नहीं रही। मैं कुछ अपने पहले वाली बताऊंगा। मैंने खानपुर मेडिकल से जांच कराई, उन्होंने मेरे को कैंसर घोषित कर दिया और उन्होंने मेरे को रोहतक भेज दिया कि वहाँ जा कर के अपना इलाज कराओ। जब मैं रोहतक गया तो रोहतक वालों ने मेरा फिर टेस्ट करा और वहाँ से मैंने इलाज शुरू किया, लेकिन वहाँ से मेरे को कुछ ज़्यादा लाभ नहीं मिला। उसके बाद मैं बीकानेर हॉस्पिटल गया और बीकानेर से मैं दवाई लेता रहा और इलाज चलता रहा। उधर से डॉक्टरों ने मेरे को कहा कि हमने जो अपना इलाज था वो आखिरी हद तक पहुंचा दिया है, आखिर में सेक लगवानी पड़ेगी। लेकिन मेरे घर वालों ने और मैंने सेक लगवाने से इनकार कर दिया। तो डॉक्टर कहने लगे, भाई ठीक है, अगर सेक नहीं लगवाते तो तुम अपने घर हो, कोई हम दवाई नहीं देंगे। लेकिन कैंसर ठीक नहीं हुआ था तब। मैंने वहाँ जाना बंद किया। उस टाइम मेरी ऐसी हालात होगी कि पानी तक भी नीचे नहीं जाता, खाना पीना तो बहुत दूर की बात होगी, पानी तक भी नहीं गया था। जब पानी तक भी अंदर नहीं गया। तो मेरे रिश्तेदार ने कहा कि आप संत रामपाल जी महाराज से नाम लो और फिर उसके बाद देखते हैं क्या कुछ रिजल्ट मिलता है। संत रामपाल जी महाराज से जब नाम दीक्षा ली तो मेरे को एकदम से इतना आराम महसूस हो गया कि खाना पीना भी सब शुरू हो गया और कोई भी दर्द वगैरह नहीं रहा, सब खत्म हो गया। कोई भी ऑपरेशन नहीं करवाया और न ही कोई दवा ली। उसके बाद जिस टाइम हम संत रामपाल जी महाराज जियों के शरण में आ गए तो हमने सभी दवाई बंद कर दी, कोई डॉक्टरी इलाज नहीं करवाया। तो हमने संत रामपाल जी महाराज जी से बहुत कुछ आराम मिला, सारा का सारा आराम मिला, सारा लाभ मिला। हमें जो भी हम चाहते हैं वो हमारा काम टाइम पर उसी टाइम हो जाता है।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ मिले। हम आपसे एक बात पूछना चाहते हैं कि पहले आपको कैंसर था, आप बहुत सारे हॉस्पिटल में घूम चुके थे और लास्ट में आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में आए। तो संत रामपाल जी महाराज से आपने नाम दीक्षा ली और आपका कैंसर बगैर दवाई और बगैर ऑपरेशन के ठीक हुआ। तो संत रामपाल जी महाराज में ऐसी क्या शक्ति है, ऐसी क्या बात है जो आप लोगों की लाइलाज बीमारियां ठीक हो जाती हैं?
वो तो जी संत रामपाल जी महाराज एक मनुष्य नहीं, वो तो खुद भगवान हैं जी। भगवान ही सब कुछ वो करते थे। उनके ऑर्डर के बगैर तो एक पत्ता भी नहीं हिलता। जब भगवान ऑर्डर देते हैं तो उसका सभी काम सिद्ध हो जाता है। उनके मंत्र में शक्ति इतनी है जो कि अपने आप सारे काम सिद्ध कर देते।
सर, जो श्रद्धालु आज आपको देख रहे हैं और वो भी कैंसर से पीड़ित है, उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
हम तो यही राय देंगे हर एक इंसान को, जो कोई भी मरीज है, कि भाई तुम सब इन बीमारियों को छोड़ दो और किसी के बहकावे में मत आओ और संत रामपाल जी महाराज की शरण में आओ और उनसे नाम दीक्षा लो और अपने साफ नेक नीति से उनकी विनती करो, प्रार्थना करो, वो तुम्हारा बिल्कुल सारा काम ठीक कर देंगे।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे ले सकते हैं और कितने पैसे देने होते हैं?
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के लिए एक पैसा भी नहीं देना पड़ता, फ्री में सारी सारी सेवा संत रामपाल जी दे देते हैं भक्तों को। उनके नाम दान केंद्र बना रखे हैं, उन पर जाओ और उनसे फिर वो संत रामपाल जी के आदेश से उनको नामदान दिया जाता है।
धन्यवाद सर।
सत साहेब।